हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों, उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी Pregnancy भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। जैसे ही आप कंसीव करती हैं, आपके अंदर एक नन्ही सी जान पलने लगती है, लेकिन आपको उस नन्ही सी जान का एहसास तब होता है जब आपको उसकी पहली बार हलचल महसूस होती है। गर्भ में जब बच्चा हलचल करता है तब आपको ये पता चलता है कि आपका बच्चा गर्भ में स्वस्थ है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, शिशु की हलचल बहुत ही कम महसूस होने लगती है या फिर कभी-कभी शिशु हलचल ही नहीं करता है गर्भ में। तो दोस्तों, आज की इस video में आज हम यही जानने वाले हैं कि ऐसी कंडीशन में आप क्या करें जब आपका बच्चा बिल्कुल हलचल नहीं कर रहा है गर्भ में या, या फिर बच्चे की हलचल अब कम हो गई है, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए और ऐसे में कब आपको इस बात को सीरियसली लेना चाहिए, कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए, ये भी इस video में आप जानेंगे। तो दोस्तों, video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे channel पर पहली बार आए हैं तो channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये video देखने के बाद अगर आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो इस video को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस video को। दोस्तों, प्रेग्नेंट होने के चार से पाँच महीने बाद आपको आपके बच्चे की हलचल महसूस होना शुरू हो सकती है। कुछ महिलाओं को बच्चे की मूवमेंट इससे भी जल्दी शुरू होती है या फिर छठे महीने में भी कुछ महिलाओं को बच्चे की मूवमेंट महसूस होना शुरू हो जाता है। और ये मूवमेंट आपको दिन में कई बार और ख़ास तौर पर जब आप लेटी हुई है, रिलैक्स है, आराम कर रही है, तब आपको बच्चे की मूवमेंट ज़्यादा फील होने लगे। ख़ास तौर पर जब आप आराम कर रही होती है उस वक्त आपको आपके बच्चे की हलचल बहुत ही अच्छे तरीके से समझ आती है और जब आप किसी काम में होती है तब आपको बच्चे की मूवमेंट इतनी समझ नहीं आती है। लेकिन फिर भी आप इस बात का ख्याल रखें कि आपका बच्चा एक दिन में कितनी बार घूम रहा है, क्योंकि बच्चे की मूवमेंट से, हलचल से इसके ठीक होने का पता चलता है। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपको आपके बच्चे की मूवमेंट फील ना हो या फिर कम हलचल आपको महसूस हो, और ऐसा कई कारणों की वजह से हो सकता है। आइए जानते हैं उन कारणों के बारे में। बच्चे की हलचल कम होने का पहला रीज़न ये हो सकता है दोस्तों कि आपके बच्चे तक प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रहा होगा, यानी कि जितने ऑक्सीजन की बच्चे को ज़रूरत है उतना ऑक्सीजन उसे नहीं मिल पा रहा है। अगला कारण है दोस्तों, अगर आप अपने डाइट पे अच्छे से ध्यान नहीं दे रही हैं, अच्छी और हेल्दी चीज़ें आप नहीं खा रही हैं, जिसकी वजह से आपके बच्चे को भी अच्छा न्यूट्रिशन नहीं पहुंच पा रहा है, तो इस वजह से भी बच्चे की हलचल आपको कम महसूस हो सकती है, बच्चे की ग्रोथ में कमी आ सकती है और बच्चे के कमजोर होने के कारण उसकी हलचल में कमी आ सकती है। इसके अलावा आपके गर्भ में एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा नॉर्मल से कम बन रही है, तो इस वजह से भी आपको बच्चे की हलचल कम महसूस हो सकती है, क्योंकि इसकी वजह से ही बच्चे को घूमने में मदद मिलती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको Pregnancy में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग यानी सूजन की प्रॉब्लम है या फिर आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो ये भी एक कारण हो सकता है बच्चे की हलचल कम होने का। बच्चे के दिमाग का सही से विकास ना होना या फिर प्लेसेंटा का सही से विकसित ना होना, ये भी एक कारण होता है बच्चे की कम हलचल महसूस होने का। तो अगर आपको भी Pregnancy में बच्चे की हलचल कम महसूस हो रही है या फिर बच्चे ने हलचल करना बंद कर दिया है, तो आपको एकदम से घबराना नहीं है, आपको इन कुछ चीज़ों को करना है। सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है, अगर आपने बहुत लंबे समय तक के लिए कुछ नहीं खाया है तो आपको कुछ खा लेना है। हो सकता है आपके कुछ ना खाने की वजह से आपको आपके बच्चे की हलचल कम महसूस हो रही है।
अगर आपको बच्चे की हलचल महसूस नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है, शांत होकर एक करवट पर लेट जाना है। कोशिश करिए कि आप लेफ्ट करवट लेकर सोए, क्योंकि लेफ्ट साइड लेकर सोने की वजह से आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगता है और बच्चा हलचल करने लगता है।
क्यों?
अगर आपको बच्चे की हलचल कम महसूस हो रही है तो आप उस समय पर कुछ ठंडा या फिर मीठा खा सकती हैं या फिर कुछ पी सकती हैं। हो सकता है कि इससे आपको आपके बच्चे की हलचल महसूस होना शुरू हो जाए। इसके अलावा अगर आप कुछ समय से ट्रैवल में हो या फिर आप किसी काम में बिजी हो तब भी आपको बच्चे की हलचल कम महसूस हो सकती है। इसके लिए आप कुछ देर के लिए आराम कीजिए और आपके बच्चे की मूवमेंट को चेक करिए।
इसकी है।
इसके अलावा सेकेंड ट्राइमेस्टर में आप नारियल पानी ज़रूर पीजिए। इसके अलावा आप हेल्दी मिनरल्स, विटामिन से भरपूर डाइट ज़रूर लें। इससे क्या होगा, आपके एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा बढ़ेगी और अगर इसकी मात्रा बढ़ेगी तो आपको बच्चे की हलचल अच्छे से महसूस होगी। और कभी-कभी आपके बॉडी में ग्लूकोज यानी शुगर की मात्रा कम हो जाती है, जिसकी वजह से भी आपको बच्चे की हलचल कम महसूस हो सकती है।
और
इसके लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके शरीर में शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा ना बढ़े और बहुत ज़्यादा कम भी ना हो। दोस्तों, गर्भ में शिशु की हलचल उसके सही ग्रोथ, तो इसलिए आपको आपके बच्चे की हलचल पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
है।
बच्चे की हलचल Pregnancy के आखिरी महीनों में पहले के मुकाबले कम हो जाती है, क्योंकि आपके गर्भ में बच्चे को घूमने के लिए जगह कम पड़ने लगती है, क्योंकि हमारा baby काफ़ी ग्रो हो जाता है, उसका वजन भी बढ़ जाता है।
है।
तो आखिरी के महीनों में बच्चे की हलचल पहले के मुकाबले आपको कम फील होगी, लेकिन फिर भी आपको बच्चे की मूवमेंट पर ध्यान रखना है।
है।
अगर आपको आपके बच्चे की हलचल बीस से चालीस मिनट के अंदर महसूस नहीं हो रही है या फिर आपके बच्चे की हलचल कम हो गई है या फिर बंद हो गई है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए और आपके डॉक्टर जो भी चेकअप या फिर अल्ट्रासाउंड कराने के लिए आपको बोलेंगे वो आपको ज़रूर कराने हैं। उस चीज़ को आपको इग्नोर नहीं करना।
करना है।
दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.